आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पापड़ चूरी की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही इजी है और ख़ास बात यह है कि घर में रखे Ingredients के साथ ही बनकर रेडी हो जाता है। तो चलिए अब हम जल्दी से शुरू करते हैं। पापड़ चूरी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए पापड़। तो यहाँ पर मैंने उड़द के पापड़ लिए हैं। अब हम इसे रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पर अगर आप चाहो तो इसे फ्राई करके भी ले सकते हो। यहाँ पर पापड़ को हम डायरेक्ट फ्लेम पर ही रोस्ट कर रहे हैं, इसलिए ध्यान रखना है कि हमारा पापड़ जल ना जाए। तो इस तरह से हम अच्छे से सारे पापड़ को रोस्ट कर लेंगे। इसी तरह से हम बाकी के सारे पापड़ को रोस्ट कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लिया है, उसमें जो हमने पापड़ को रोस्ट करके रखा था उसकी हम चूरी बना लेंगे। तो इसे हम पापड़ को इस तरह से क्रश कर लेंगे। तो यहाँ पर हम पापड़ के बहुत मोटे टुकड़े नहीं रखेंगे, हो सके उतना हम उसे छोटे टुकड़ों में क्रश कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पापड़ हमारा अच्छे से अब क्रश हो चुका है और अब हम उसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर वन टेबलस्पून जितना melted ghee लिया है वो मैं इसमें ऐड करूँगी और साथ ही में हम उसमें ऐड करेंगे वन हाफ टी स्पून जितना cumin powder. इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। वन हाफ टी स्पून हम उसमें chat masala ऐड करेंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर लिया है, वो मैं इसमें ऐड करूँगी। वन फोर्थ टीस्पून मैंने यहाँ पर काला नमक लिया है, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और यहाँ पर मैंने एक हरी मिर्च, इसे मैंने फाइनली चॉप करके ली है। एक मीडियम साइज़ का टमाटर, इसे भी मैंने फाइनली चॉप करके लिया है। और यहाँ पर मैंने टमाटर के बीज और पानी को निकाल कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज़ की प्याज, इसे भी मैंने फाइनली चॉप करके ली है, वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी। आप चाहो तो यहाँ पर हरा धनिया भी ऐड कर सकते हो। अब मैंने यहाँ पर आधा नींबू का जूस ऐड किया है। अब हमारे सारे Ingredients आ चुके हैं। अब हम उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने घी का यूज़ किया है। घी का फ्लेवर है वो उड़द के पापड़ के साथ बहुत ही अच्छा लगता है और घी ऐड करने से हमारे पापड़ चूरी में जो सारे Ingredients है वो अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमारी पापड़ चूरी बनकर अब रेडी हो चुकी है। अब हम उसे सर्व कर लेते हैं।
आप इसे दाल राइस के साथ सर्व कर सकते हैं, सब्जी रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं और आप चाहो तो इसे ऐसे ही चाट की जैसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे garnish करने के लिए मैं उसमें ऊपर से बेसन की सेव ऐड करूंगी। तो इस सुपर टेस्टी पापड़ चूरी की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा ज़रूर। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नई रेसिपी के साथ और तब तक के लिए बाय बाय।